दर्शकों, हिंदू धर्म में पूजा करते वक्त घंटी बजाने के नियम हैं। जब भी कोई जातक या व्यक्ति मंदिर में प्रवेश करता है तो सबसे पहले वहाँ लगी घंटियों को ज़रूर बजाता है, उसके बाद ही भगवान के दर्शन करता है। घर में भी पूजा करते वक्त हर व्यक्ति के घर में यानी पूजा घर में एक छोटी सी घंटी ज़रूर होती है। सनातन धर्म में ये मान्यता है कि आरती करते वक्त घंटी बजाना ज़रूरी है। आरती के वक्त घंटी बजाना सबसे महत्वपूर्ण माना गया है। कहते हैं यदि आरती में हमने घंटी नहीं बजाई तो हमारी पूजा अधूरी है। इस घंटी बजाने के पीछे साइंटिफिक भी है और धार्मिक दोनों ही कारण हैं। जब हम घंटी बजाते हैं तो उसमें से एक विशेष प्रकार की ध्वनि निकलती है जो पूरे वातावरण में गूंजती है। उसकी आवाज़ के साथ तेज कंपन पैदा होता है। ये कंपन काफ़ी दूर तक जाता है, जिससे कई प्रकार के हानिकारक जीवाणु नष्ट हो जाते हैं और वातावरण पवित्र हो जाता है। आसपास का वातावरण काफ़ी शुद्ध और पवित्र हो जाता है। घंटी बजाने से यह भी माना गया है कि हमारी देवता के सामने हाजिरी लग गई है। कहते हैं कि घंटी बजाने से देवी देवताओं की मूर्तियों में चेतना जागृत हो जाती है। जब सृष्टि का आरंभ हुआ तो जो आवाज़ आई वो सबसे पहले नाद की आवाज़ आई थी और वही अब आवाज़ घंटी बजाने पर भी आती है। कहते हैं नाद का संबंध घंटी से ही है। दूसरा कारण यह है कि हम आध्यात्मिकता से जुड़ जाते हैं और घंटी की आवाज़ से हमें अपने अंदर शांति का अनुभव होता है। घंटी की आवाज़ हमारे कानों को भी अच्छी लगती है और इससे हमारे मस्तिष्क पर भी अच्छा असर पड़ता है। जब हम घर में, मंदिर में या कहीं भी पूजा आरती करते हैं तो उनके साथ घंटियाँ बजाई जाती हैं, जिससे वहाँ लोगों को देवता या देवी का उपस्थिति होने का अनुभव होने लगता है। ऐसा लगता है कि साक्षात भगवान के दर्शन हो रहे हैं। घंटी बजाने से नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाती है। घंटी बजाने से देवता भी प्रसन्न होते हैं। देवताओं को घंट, शंख आदि आवाज़ इनकी बहुत पसंद है और घंटी की आवाज़ से देवता प्रसन्न होते हैं और भक्तों पर अपना आशीर्वाद बरसाते हैं। घंटी चार प्रकार की होती है। सबसे पहले गरुड़ घंटी, दूसरी हाथ घंटी, तीसरी द्वार घंटी, चौथा घंटा घंटी यानी कि घंटा। घर में तो हम हाथ की घंटी ही बजाते हैं जो कि एक हाथ से बज सकती है, और मंदिर में बड़ा घंटा होता है जो कि पीतल का होता है और कई किलोमीटर तक, कहते हैं पाँच किलोमीटर तक इस घंटे की आवाज़ आती है। इस घंटे की ध्वनि को कई किलोमीटर तक सुना जा सकता है। इससे पता चलता है हमारे आसपास कोई मंदिर है। घर में जो हम घंटी बजाते हैं वो एक हाथ से बजा सकते हैं और घर में हम ज़्यादातर गरुड़ घंटी का इस्तेमाल करते हैं। गरुड़ घंटी घर में ज़रूर होनी चाहिए, इससे पूजा सफल भी हो जाती है और हमारा पूजा में मन भी लगता है। इसलिए पूजा करते वक्त आप घंटी ज़रूर बजाएं। धन्यवाद।